हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Azad Education में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे PM2 के बारे में, जो कि सब कुछ एक ही वीडियो के अंदर मैं कवर करने वाला हूं। तो इस वीडियो को आप लास्ट शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आपको बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है। ये डेवलप आपके डेवलपमेंट से थोड़ा सा हट के टॉपिक है जो कि आपको सीखना चाहिए, जो कि हट के टॉपिक नहीं है, बल्कि आप Node.js और पाइथन के साथ काम करते हैं या उनको डिप्लॉय करते हैं तो आपको ये सीखना ज़रूर चाहिए। उसके बेनिफिट्स क्या क्या है और होता क्या है, चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो में, समझते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि PM2 होता क्या है। PM2 जो कि एक process manager, एक लाइब्रेरी है एंड not node package manager की, और ये बहुत पॉपुलर है जो कि Node.js की applications को मैनेज करने के लिए इसको डिज़ाइन किया गया है। तो ये हेल्प करती है हमें हमारी applications को twenty four into seven continue live रखने के लिए। तो इसके फीचर्स क्या-क्या है और क्या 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 इनके बेनिफिट्स हैं, तो अब इसमें हम बात करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको कोर लैंग्वेज में जैसे कि एक्सप्लेन करूँ कि PM2 होता क्या है। तो जैसे कि आपने एक Node.js application आपने बनाई है, देन आप उसको डिप्लॉय करना चाहते हैं server के ऊपर, जैसे कि आपने AWS का EC2 आपने लिया हुआ आई थिंक सो, और उसके ऊपर आप चाहते हैं कि जो आपकी Node.js की जो एप्लीकेशन है वो कंटिन्यू लाइव रहे और उसमें कोई भी इश्यू आए तो फिर से वो अगेन लाइव हो जाए। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, बेसिकली हम क्या करते हैं Node.js को चलाने के लिए, तो यहाँ पे हम क्या करते हैं कि नोड की कमांड लिखते हैं और हमारी Node.js की फ़ाइल जो इस तरह से रन हो जाती है। तो मैंने यहाँ पे एक प्रोजेक्ट किया, छोटा सा बेसिक से कुछ डिफाइन किया, कुछ स्मॉल सी एपीआई बनाई है, कोई मतलब बहुत बेसिक है ये आपको एग्जाम्पल के लिए। और मैंने इस तरह से इसको रन किया तो हमारी ऐसे वेबसाइट जो Node.js की एप्लीकेशन है वो रन हो जाती है। देन इस तरह से आप डेटा देख सकते हैं जो कि मैंने यहाँ पर डिफाइन किया, ठीक है। तो ये अब हम Node.js के ऊपर बात नहीं करने वाले, हम सारा सब कुछ बात करने वाले हैं PM2 के ऊपर, ठीक है। तो इसके की फीचर्स क्या है, क्या है की फीचर्स है कि process management. तो सबसे पहला है process management. Process management के अंदर आता है कि हम इसको start, stop, restart and manage multiple applications और मैनेज कर सकते हैं। मतलब आपने मल्टीपल Node.js की applications आपके server पर लाइव की है तो उन सबको आप एक साथ मैनेज कर सकते हैं। आपको एक एक को रीस्टार्ट या कुछ करने की रिक्वायरमेंट नहीं है, सभी को एक साथ बंद भी कर सकते हैं आप। और ये ऑटो load balancing करता है PM2 ऑटोमेटिकली, जो कि हमारा यदि ट्रैफिक बढ़ता है या हमारे CPU पर आ, मतलब लोड आता है तो ऑटोमेटिकली इसको कंट्रोल करता है। और ये monitoring भी हमें प्रोवाइड करता है कि किस हमारी एप्लीकेशन के ऊपर हाई ट्रैफिक आया था, हाई परफॉर्मेंस उस पर गई है और कितनी मेमोरीज उस पर यूज़ चल रही है अभी करंट रियल टाइम में, ये हमें प्रोवाइड करता है। Then log management, तो इसमें हम ये भी चेक कर सकते हैं कि हमारी कोई एरर आई हो तो किस टाइम पे वो आई थी और क्या एरर थी, मतलब वो भी हम लॉग्स चेक कर सकते हैं इसके अंदर। और startup script सबसे अच्छा मुझे लगा कि ये ऑटो, ये भी हमें प्रोवाइड करता है automatically startup script. Startup script क्या होती है, जब भी हम देखिए सबसे पहले यहाँ पे क्या करते हैं कि हमारी Node.js हमारी एप्लीकेशन को हमने स्टार्ट कर दिया, ठीक है, स्टार्ट कर दिया। अब जब भी मैं टर्मिनल बंद करूँगा, मान लो एक दूसरे नए टर्मिनल में जाता हूँ और उस पुराने टर्मिनल को बंद कर देता हूँ, बहुत बेसिक जो कि हम करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारी Node.js application बंद हो चुकी है। तो ऐसा आपने एस एस एच लॉगिन किया होगा आपकी ई सी टू मशीन पे और देन आपने Node.js की एप्लीकेशन स्टार्ट कर दी। अब आप चाहते हो कि इसको कंटिन्यू आपको रखना है कि मैं टर्मिनल बंद कर दूँ या मशीन जो है मैं यहाँ से लॉग आउट कर दूँ, फिर भी मेरी Node.js application कंटिन्यू रहनी चाहिए। तो वो हम कैसे करेंगे, वो हम करेंगे PM2 की हेल्प से। तो ठीक है, अब हम समझते हैं PM2 को। और deployment जो है PM2 का बहुत इजी है, मतलब बहुत सारे फीचर्स भी हमें प्रोवाइड करता है। जब भी हम कुछ भी हमारे कोड के अंदर कुछ भी चेंज करते हैं तो ऑटोमेटिकली हमारी Node.js की एप्लीकेशन को ये स्टार्ट कर देता है। ठीक है, Configuration management भी हमें प्रोवाइड करता है जो कि जेसन फाइल को और YAML फाइल को सपोर्ट करती है। उसके बारे में भी हम बात करेंगे इसी वीडियो के अंदर। और graceful reload, PM2 provide zero downtime reload by allowing you to reload your application without downtime. मतलब हम एप्लीकेशन को रीलोड कर सकते हैं। Integrated watchdog, watchdog automatically restart your application if the crash और बिकम अनरेस्पॉन्सिव। जब भी हमारी एप्लीकेशन क्रैश हो जाती है या फिर अनरेस्पॉन्सिव मोड में चली जाती है तो PM2 क्या करता है, उसको ऑटोमेटिकली रीस्टार्ट कर देता है हमारी एप्लीकेशन को। अब हमें क्या करना है, अब हम प्रैक्टिकल की तरफ चलते हैं। हमने PM2 को समझ लिया है, प्रैक्टिकल से आपको और इजीली समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहले हमें क्या करना, PM2 को इंस्टॉल करना है। अब मैं यहाँ पे ग्लोबल इंस्टॉल करूँगा तो हमें क्या करना होगा, सुपर यूज़र के अंदर एंड चलना होगा। ठीक है, तो सूडो मैं यहाँ पे उबंटू यूज कर रहा हूँ, आप विंडो यूज कर रहे हो तो विंडोज़ की कमांड जो है आप देख लीजिए। वैसे आपको उबंटू यूज करना चाहिए, मैं तो प्रीफर करता हूँ। यदि आप एक developer बन रहे हो या डेवलपमेंट करते हो करते हो तो आपने उबंटू इंस्टॉल नहीं किया हो तो सबसे पहले आप वो कर लीजिए। मैं विंडोज़ के बारे में कुछ नहीं बताने वाला हूँ। ठीक है, कमांड को पेस्ट करते हैं और रन हो जाती है मेरी कमांड। तो यहाँ पे हमारा PM2 installation वो स्टार्ट हो चुका है। वेट करते हैं कुछ टाइम के लिए।
PM2 यहाँ पे सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। तो मैं एग्जिट ले लेता हूँ यहाँ पर सुपर यूजर से, देन क्लियर कर देता हूँ हमारे टर्मिनल को। तो नेक्स्ट हमारी कमांड जो है बेसिक कमांड जो कि एप्लीकेशन को स्टार्ट करने के लिए, तो वो क्या होती है PM2 start. तो PM2 start जो भी आपकी फाइल का नेम है वो यहाँ पे देना है, then dot J S. Okay, तो यहाँ पे इस तरह का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। PM2 successfully डीमोनलाइज्ड और आपकी जो एप्लीकेशन है वो स्टार्ट हो चुकी है और हर एक आपकी एप्लीकेशन को ये आईडी प्रोवाइड करता रहेगा। और इस तरह से आप चेक कर सकते हैं कि हमारी एप्लीकेशन का स्टेटस क्या है, सीपीयू क्या है, मेमोरी कितनी उसकी यूज़ हो रही है, ठीक है, और डाउन टाइम कब था वो चेक कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, अब इस टर्मिनल को मैं बंद भी कर देता हूँ ना, फिर भी मेरी एप्लीकेशन जो है वो कंटिन्यूस रन रहेगी। ये देखिए, मेरी Node.js की एप्लीकेशन बंद नहीं होगी यहाँ पे, जब तक मैं इस सीपीयू या मेरी मशीन को ही बंद नहीं कर देता हूँ, मेरे लैपटॉप को ही मैं बंद नहीं कर देता हूँ जब तक। और आप ना EC2 पे कर रहे हो तो वो तो बंद होने वाला है नहीं, अब जब तक आप बंद नहीं करोगे तो इस तरह से आपकी जो Node.js की एप्लीकेशन कंटिन्यूसली वो लाइव रहेगी। अब क्या करना है, हमें चेक करना वापस से। नेक्स्ट कमांड हम चेक करते हैं यहाँ पे PM2 की वेबसाइट भी है यहाँ पे, और कुछ आपको सीखना है PM2 के बारे में, डॉक्यूमेंटेशन भी आप चेक कर सकते हैं यहाँ पे। तो PM2 की लिस्ट वाली जो कमांड है वो हमें क्या प्रोवाइड करती है कि हमने कितने PM2 चलाई हुई यहाँ पे, कितनी एप्लीकेशंस को हमने रन किया हुआ है। तो हमारी एक जीरो है, मतलब फर्स्ट एक ही हमारी एप्लीकेशन होती जीरो आईडी से वो स्टार्ट हुई है, ठीक है। अब हम क्या करना चाहते हैं कि प्रोसेस को स्टॉप करना चाहते हैं PM2 के अंदर, तो हमारी कमांड होती है PM2 stop. यहाँ पे आपका ऐप का नेम देना, जो भी हमारा इंडेक्स है, तो यहाँ पे मैं देना चाहूँगा यहाँ पे इंडेक्स, ठीक है। तो यहाँ पे स्टेटस क्या हुआ देखो, स्टॉप हो गया। तो अब हम चेक करते हैं हमारी Node.js की एप्लीकेशन क्या रन है, तो वो बंद हो चुकी है। नेक्स्ट कमांड है हमारी कि यदि आपको PM2 को रीस्टार्ट करना है, ठीक है, PM2 को मैं रीस्टार्ट कर देता हूँ। फिर से हमारी एप्लीकेशन का नेम यहाँ पे देना है, ठीक है। तो रीस्टार्ट हो चुकी है, हम चेक करते हैं हमारी एपीआई को, तो यहाँ पे सक्सेस फिर से रन हो चुकी है। और यदि हम डिलीट करना चाहते हैं तो डिलीट वाली कमांड भी है, तो PM2 delete index, तो यहाँ पे देखिए डिलीट हो चुकी है, कोई भी प्रोसेस कोई भी एप्लीकेशन हमारी लाइव नहीं है। और हमें चेक करना PM2 के लॉग्स, तो लॉग्स चेक कर सकते हैं PM2 लॉग्स, तो क्या लॉग्स से कब हमने स्टार्ट करी थी, कब हमने बंद करी, उसको सब कुछ यहाँ पे लॉग्स में चेक कर सकते हैं। अब बात करते हैं नेक्स्ट PM2 के monitoring की, मतलब process monitoring की। हमारी कितनी applications रियल टाइम जो है, अब वो कोई भी एरर तो नहीं है, कितना जो सी पी यू यूजेज उनमें चल रहा है। तो यहाँ पे क्या करते हैं, हम कोई एक एप्लीकेशन को यहाँ पे स्टार्ट करते हैं, तो P M two start index dot J S, okay. अब हम चेक करते हैं P M two monitor, so monitor command है ये। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारी कौन सी प्रोसेस है, वो कितना लोड टाइम है, सब कुछ यहाँ पे हम चेक कर सकते हैं। तो वो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ कि चेक करते हैं, ठीक है। आपकी यदि बड़ी एप्लीकेशन होगी तो यहाँ पे लोड टाइम भी आपको जो दिख जाएगा। ये तो बेसिक मैंने एग्जांपल एक लिया है। और PM2 log, यदि आपको लॉग देखना हो पर्टिकुलर applications का, आपने चार पांच जो है applications लाइव की हुई है, तो आपको क्या करना है, लॉग आईडी यहाँ पे देनी है, ठीक है। उसमें क्या स्टेटस है ये देखिए आप सब कुछ यहाँ पे जो भी यहाँ पे हम कंसोल लॉग करेंगे वो यहाँ पे देख सकते हैं रियल टाइम। जैसे कि ये एपीआई में हमने किया हुआ है, तो इसको मैं क्या करता हूँ कि ये कंसोल लॉग यहाँ पे कर देता हूँ एपीआई रन, ठीक है। और यहाँ पे मैं एपीआई को रिफ्रेश करता हूँ और यहाँ पे अभी हमें क्या करना होगा, देखिए ऑटोमेटिकली हमारी जो PM2 वो रिस्टार्ट नहीं हुई, तो हमें क्या करना होगा, यहाँ पे वॉचर लगाना पड़ेगा कि ऑटोमेटिकली हमारी फाइल्स को वॉच करता रहे कि उनमें क्या चेंजेस हुआ। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, PM2 किल, ये भी एक कमांड होती है जो कि सारी applications को किल कर देगी, ठीक है। आप इसे आप चेक करना चाहेंगे तो चेक कर सकते हैं, PM2 list कुछ भी नहीं है, ओके। तो PM2 start index dot J S, यहाँ पे मैं वॉच वाली कमांड कर, लाइन करने होगी, वॉच, ओके। सो यहाँ पे क्या करेगा, उन फाइल्स को भी ये वॉच करता हुआ रहेगा। तो यहाँ पे हम चेक करते हैं, अब फिर से PM2 log 0, ठीक है। एपीआई को रन करता हूँ, ये देखिए एपीआई रन। अब मैं यहाँ पे चेंज करता हूँ, देखिए 1 2 3 कुछ भी हम देखिए हमारी applications को इसने क्या किया, ऑटो रीस्टार्ट कर दिया, हमने फाइल्स में कुछ भी चेंजेस किया है, ठीक है।
तो इस तरह से आपके लिए कितना हेल्पफुल रहा है कि आपको applications को, आपको Node.js को बंद करके फिर से चालू नहीं करना पड़ा और ये ऑटोमेटिकली इसने हैंडल कर लिया सब कुछ। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन फाइल की। तो PM2 की एक कॉन्फ़िगरेशन फाइल भी होती है, उसको हम सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं एक कॉन्फ़िगरेशन फाइल क्रिएट करता हूँ, ठीक है। सो टच कमांड के थ्रू एंड चलते हैं हमारी यहाँ पे। हम किसी फोल्डर को इग्नोर करना चाहते हैं कि हम उसमें कुछ भी चेंजेस करें तो उसको वॉच नहीं करें तो भी हम कर सकते हैं। इसको मैं कॉपी करता हूँ और यहाँ पे पेस्ट करता हूँ। तो आपकी स्क्रिप्ट का नेम क्या है वो यहाँ पे देना है और ऐप का नेम क्या रखना चाहते हो वो देना है, ठीक है। फिर आप PM2 जो है स्टार्ट करना चाहते हैं। अभी हम क्या फाइल के थ्रू स्टार्ट कर रहे थे, ठीक है। अब हम करते हैं कॉन्फ़िगरेशन फाइल के थ्रू PM2 किल की मैं कमांड चलाऊंगा और यहाँ पे मैं सारी प्रोसेस को किल कर दूंगा। एक फोल्डर और मैं क्रिएट करता हूँ यहाँ पे इमेजेस करके, जैसा कि मेरा एक फोल्डर है उसमें मान लो कुछ भी चेंजेस हो रहे हैं तो लेकिन उसकी वजह से मेरी बार बार जो है मेरी Node.js की एप्लीकेशन को ये रीस्टार्ट नहीं करे तो मैं ऐसा चाहता हूँ। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे इग्नोर वॉच की हम यहाँ पे इसमें देंगे कि जैसे हम कोई पैकेज भी इंस्टॉल कर रहे हैं फिर भी हमारी Node.js की एप्लीकेशन जो है वो स्टार्ट नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, हमारे फोल्डर का नेम देंगे। तो मैंने क्या करा यहाँ पे इमेजेस, ओके हमने क्या नाम दिया था इमेजेस, ओके। तो इनको क्या करेगा, इग्नोर करेगा, ओके। सो अब हमें क्या करना है कि इसको स्टार्ट करना है, तो ये कमांड मैं कॉपी करता हूँ और अभी हम चेक करते हैं तो सारी हमने क्योंकि किल कर चुके हैं, फिर भी मैं चेक करता हूँ कि कोई भी एप्लीकेशन है हमारी एग्जिस्ट, कुछ भी नहीं। क्लियर करते हैं टर्मिनल को, देन पेस्ट करते हैं यहाँ पे माई ऐप, माई ऐप। चार इंस्टेंस लॉन्च हो चुके हैं यहाँ पे, चार क्यों हैं।
ये देखिए कि हमने वहाँ पे क्या किया था कि कितने इंस्टेंस आप इस एप्लीकेशन के आपके कितने इंस्टेंस हो सकते हैं, तो एक ही हमें चाहिए, ठीक है। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं PM2 लॉग्स की। मैं बात कर चुका हूँ और लॉग्स जो आप डेट वाइज भी देख सकते हैं। और अब हम बात करते हैं कि जब भी हमारा सिस्टम को हम रीस्टार्ट करेंगे तो हमारा PM2 जो ऑटोमेटिकली री रीस्टार्ट हो जाना चाहिए, हमारी सा, सारी एप्लीकेशन जो ऑटोमेटिकली जो रीस्टार्ट होकर एक्टिव हो जानी चाहिए। तो हमें क्या करना होगा, PM2 startup की हमें कमांड चलानी है, ठीक है। आप EC2 use करते हैं, आप जब भी वहाँ से रीस्टार्ट करेंगे तो आपकी Node.js की एप्लीकेशन को आप एक्टिव रखना चाहते हैं। जब भी मैंने मशीन को रीस्टार्ट किया तो ऑटोमेटिकली मेरी सारी जो Node.js की एप्लीकेशन भी रीस्टार्ट हो, मतलब स्टार्ट हो जानी चाहिए। बस बेसिकली आप ऐसा नहीं करते, PM2 startup आप यूज़ नहीं करते हैं तो आपको फिर से आपको टर्मिनल में लॉगिन करके आपको PM2 को स्टार्ट करना होगा। तो PM2 का सबसे बड़ा जो है कि फीचर्स मुझे लगता है, ये मुझे बहुत अच्छा लगता है कि इसने ऑटो बिल्ड किया हुआ है सब कुछ। फिर आपको कमांड चलानी PM2 save की, ठीक है। अब हमें कुछ भी नहीं करना है। ये क्या है कि startup script फाइल जनरेट करेगा, देन ये उसको हम PM2 save की जब कमांड चलाएंगे तो ऑटोमेटिकली उसको सेव कर देगा। अब हमें क्या करना है, deployment की तरफ चलना है। तो हमें deployment की तरफ चलना है, तो आप यहाँ पे आपके अकॉर्डिंग चेंजेस भी कर सकते हो। तो अभी मैं इसकी तरफ डेप्थ में नहीं जाना चाहता हूँ। अब हमें क्या करना है कि डिप्लॉय करना हमारी एप्लीकेशन को। तो PM2 deploy, जैसे कि जो हमने लास्ट वाली कमांड चलाई थी ना, PM2 deploy और प्रोडक्शन, ठीक है। अभी हमने कुछ भी सेटअप में नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप प्रोडक्शन जो है वो कैसे चला सकते हैं। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी और आपके लिए कैसे कितनी हेल्पफुल रही है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और समरी में हम देखें तो PM2 एक पावरफुल टूल है जो कि मैनेज कर सकते हैं हम Node.js application को प्रोडक्शन लेवल पे, और ये हमारी एप्लीकेशन को ऑटोमेटिकली जो रीस्टार्ट कर देता है जब भी कोई एरर आती है, और जब भी हम कुछ कोड के अंदर चेंजेस करते हैं तो फिर भी हमारी एप्लीकेशन को रीस्टार्ट कर देता है, और हम किस फोल्डर को इग्नोर भी करना चाहते हैं तो ये उसको इग्नोर कर देता है ऑटोमेटिकली। और ये हमारे load balancing भी आ, का भी ध्यान रखता है PM2। तो इस तरह से जो है हम Node.js application को जब भी लाइव करें तो PM2 के साथ ही लाइव करें। और नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा कि PM2 को पाइथन के साथ कैसे यूज कर सकते हैं। तो आप जो है मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि मेरे सब्सक्राइबर वो बहुत कम है, और आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर कीजिए। Thanks for the watching.